यहाँ पे है गाइज हमारे पास में realme GT Neo 3 and realme GT Neo 2, दोनों ही बहुत ही बेहतरीन से डिवाइस है। बैक से काफ़ी ज़्यादा चेंज आ चुका है इसमें और मुझे नया वाला मॉडल है ना gt neo 3, वो ज़्यादा पसंद आ रहा है गाइस। साथ ही साथ में realme GT Neo 3 में आपको डुअल स्पीकर्स भी देखने को मिल जाएंगे और साथ ही साथ में यहाँ पे कैमरे का प्लेसमेंट चेंज है और यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा बीजल्स को कम कर दिया गया है realme GT Neo 3 में। साथ ही साथ में वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ की दोनों में ही यहाँ पे डिस्प्ले देखने को मिलती है, एमोलेड डिस्प्लेज हैं, लेकिन यहाँ पे डिस्प्ले में डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा। क्या डिफरेंस है यहाँ ये दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखिए आपको देखने को मिलेगा कि यहाँ पे जो ब्राइटनेस है ना वो यहाँ पे realme GT Neo 3 में थोड़ी सी कम मुझे लग रही है as compare to realme GT Neo 2। ऐसा क्यों है मुझे नहीं पता। अभी यहाँ पे काफ़ी सारे लोगों को शक होगा कि भाई मैंने gt neo 3 की ब्राइटनेस बढ़ा नहीं बढ़ा नहीं रखी है, तो वो भी दिखा दे रहा हूँ, आप देख ले भाई। यहाँ पे मैंने फुल कर रखी है, कोई अदर मोड नहीं लगा हुआ है। तो आप देख सकते हैं side by side GT Neo 2 की स्क्रीन की ब्राइटनेस बहुत ही ज़्यादा दमदार है। और आपको जो चेंज देखने को मिलेगा वो मिलेगा परफॉर्मेंस में, because यहाँ पे बहुत ही तगड़ा डायमेंसिटी 8100 वाला प्रोसेसर यूज़ हुआ है gt neo 3 में, जो कि ज़्यादा antutu benchmark में स्कोर कर जाता है, तो ज़्यादा पावरफुल भी है। तो यहाँ पे इसकी speed test comparison तो बनता ही था। तो भैया पेशे खिदमत है, बहुत ही कम टाइमिंग में बहुत ही फास्ट आपको सारी चीज़ें दिखाते हैं। तो चलिए बिना वक्त गवाए let's start the speed test now. So guys सबसे पहले फिंगरप्रिंट सेंसर की बात कर ले तो यहाँ पे दोनों ही एक साथ ही ओपन कर रहे हैं, लेकिन एक बार स्लो मोशन में इसको कंफर्म कर दे तो आप देखेंगे हल्का सा आगे, हल्का सा आगे क्या बल्कि दोनों ही सेम ही है यार। इसके बाद इंटरनेट speed test की बात करें तो दोनों ही सेम वाईफाई नेटवर्क पे कनेक्टेड है। पहला जो हमने टेस्ट रन किया था उसके अंदर हमें कोई बहुत ज़्यादा यहाँ पे डिफरेंस देखने को मिला नहीं। gt neo 3 और gt neo 2 दोनों ही लमसम में सेम ही परफॉर्मेंस दे रहे थे। एक दो एम बी पी एस की स्पीड का चलता है, यहाँ पे डिफरेंस आ सकता है, लेकिन जब सेकेंड वाला टेस्ट किया ना उसमें हमें देखने को मिला downloading speed GT Neo 2 में ज़्यादा थी और अपलोडिंग स्पीड gt neo 3 में ज़्यादा थी। ऐसा क्यों था पता नहीं, पर ये मल्टीपल टाइम्स ऐसा हुआ तो मैंने आपको बताया। इसी के जस्ट बाद गाइज अगर हम लोग यहाँ पे सीपीयू थ्रॉटलिंग टेस्ट की बात कर लेते हैं ना, तो यहाँ पे सीपीयू थ्रॉटलिंग टेस्ट जो हमने रन किया था 15 मिनट्स का, उसमें हमने देखा कि यहाँ पे 88% तक की अपनी परफॉर्मेंस अचीव कर रहा था gt neo 3 और 90% तक की gt neo 2 कर रहा था। पर फिर भी जो यहाँ पे एवरेज परफॉर्मेंस थी वो gt neo 3 की बहुत ज़्यादा थी इससे, ये था। इसके बाद गाइज यहाँ पे हमने वीडियो एडिटिंग टेस्ट किया, तो यहाँ पे सेम टाइप की वीडियो को रखने के लिए इंटरनल वॉलपेपर को लाइन बाय लाइन हमने सेलेक्ट किया, सेम टाइप की वीडियो बनाई और सेम क्वालिटी में दोनों में सेम बिटरेट रख के एक साथ हमने यहाँ पे एक्सपोर्ट पे लगाया। देखिए दोनों को एक साथ एक्सपोर्ट पे लगाया ना तो भैया gt neo 2 जो कि स्नैपड्रैगन का प्रोसेसर के साथ में आता है ना, बहुत ज़्यादा बेहतर तरीके से ऑप्टिमाइज है और बहुत ही जल्दी इसने वीडियो को एक्सपोर्ट कर दिया। वहीं gt neo 3 काफ़ी पीछे था।
इसके बाद guys app opening speed test की तरफ अगर चले आए ना तो देखिए सबसे पहले सोशल मीडिया एप्लीकेशन की तरफ चलेंगे। सोशल मीडिया में भैया ट्विटर पहले gt neo 3 ने ओपन किया, इंस्टाग्राम भी gt neo 3 ने पहले ओपन किया, अमेजॉन भी gt neo 3 ने पहले ओपन किया है, फ्लिपकार्ट देखा जाए तो भाई दोनों ने एक साथ ओपन किया है। DRM इन्फो दोनों में वाइड वन एल वन का सर्टिफिकेशन मिल जाएगा आपको। अमेजॉन में भी दोनों सेम टाइप की वीडियो क्वालिटी प्ले करेंगे। और अगर यूट्यूब की बात कर लें तो यूट्यूब में देखा आप लीजिए दोनों ही यहाँ पे फोर के की वीडियो HDR में प्ले कर सकते हैं। और अगर वीडियो आपने यहाँ तक की देखी तो आशा करता हूँ आपको पसंद आई होगी। तो प्लीज़ यार एक लाइक they दीजिए, मुझे बहुत मोटिवेशन मिलेगी। और कमेंट करिए और कौन-कौन सी वीडियो चाहिए gt neo 3 के ऊपर, मैं ज़रूर लेकर के आऊँगा। जी हाँ, BGMI चाहिए तो वो भी आप बताइएगा। खैर इसके बाद अगर क्रोम की बात कर लें तो क्रोम में दोनों ही यहाँ पे 120 FPS तक की ब्राउजिंग मतलब कर सकते हैं, 120 FPS की स्क्रीन का ना फ़ायदा है। और अगर गेमिंग की बात करें तो ये टेम्पल रन 2 यहाँ पे gt neo 3 ने ओपन कर दिया। लेकिन BGMI ना यार, BGMI उतना ज़्यादा यहाँ पे ऑप्टिमाइज है नहीं डायमेंसिटी 8100 के लिए, इसको ऑप्टिमाइज़ करना पड़ेगा। यहाँ पे इनको बात करनी पड़ेगी यहाँ पे BGMI वालों से, बिकॉज यहाँ पे बिल्कुल भी ऑप्टिमाइज नहीं है। यहाँ पे BGMI सबसे पहले ओपन किया gt neo 3 ने, और इवन यहाँ पे ग्राफिक्स देखिए HDR में एक्सट्रीम मिलते हैं gt neo 3 में, और इसमें केवल हाई ग्राफिक्स ही मिलते हैं। तो गाइज़ बस यही था। अगर वीडियो पसंद आ गई है ना तो प्लीज़ भाई थोड़ा सा सपोर्ट करो और यहाँ पे लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना और कमेंट करो कि ये वीडियो कैसी लगी। और रैम मैनेजमेंट मुझे यहाँ पे gt neo 3 की थोड़ी सी ज़्यादा बेटर लगी है गाइस। Thank you.